नमस्कार। बीए थर्ड ईयर के लिए हिस्ट्री ऑफ English literature वाला जो उनका फर्स्ट पेपर है वो मैं अपलोड कर चुकी हूँ प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स। और आज के इस वीडियो में हम सेकंड पेपर देखते हैं और इस साल ये पेपर objective टाइप आ रहा है, ओ एम आर पर होगा। तो ये इससे पहले 2018 में भी ये जो सेकंड पेपर था Indian writing in English objective ही आया था, ओ एम आर शीट पर ही हुआ था। तो देखते हैं 2018 का question paper. अ, हो सकता है आप में से किसी के पास ये पेपर हो या इसका अलग सेट हो, है ना, क्योंकि क्वेश्चंस वही रहते हैं, सेट ए बी सी डी चार सेट बनते हैं, तो क्वेश्चंस थोड़े आगे पीछे हो सकते हैं अगर आपके पास ये question paper हो तो। अ, पहला क्वेश्चन देखिए, hunger is one of the most remarkable poems of. तो हंगर एक बहुत उल्लेखनीय, अ, कविता है, किसकी है? जयंत महापात्र की। तो सही जवाब बी होगा। Who among the following poets was born in Cal-, in Cuttack in 1928? तो 1928 में इनमें से कौन से पोइट थे जो कटक में पैदा हुए थे? तो इसका जवाब भी जयंत महापात्रा है। 22 अक्टूबर, अ, उनका जन्मदिन होता है, अभी भी जीवित हैं और कटक में ही रहते हैं। तो इसका सही जवाब जयंत महापात्रा है। थर्ड क्वेश्चन देखिए, who among the following was a fellow at Deccan College Pune during 1958-59? तो, अ, इनमें से कौन डेक्कन कॉलेज पुणे का फेलो रहा था उन्नीस सौ अट्ठावन उनसठ में? इसका सही जवाब है ए के रामानुजन। फिर है the Striders came from the pen of. The Striders किसके पेन से निकला है, मतलब कि किसने लिखा है? तो ए के रामानुजन की रचना है the Striders. Which of the following is Mulk Raj Anand autobiographical novel? तो इनमें से कौन सा मुल्क राज आनंद का ऑटोबायोग्राफिकल उपन्यास है, यानी आत्मकथात्मक उपन्यास है? तो जो ऑप्शंस हैं उनमें सही ऑप्शन है सेवन समर्स। हालाँकि उन्होंने चार वॉल्यूम में, अ, लिखा है ये ऑटोबायोग्राफिकल नॉवेल, और वो चारों वॉल्यूम्स का, अ, कंबाइंड जो नेम है सेवन एजेस ऑफ मैन करके है, ये आप याद रखिएगा। और उसका फर्स्ट वॉल्यूम जो है वो है सेवन समर्स। तो यहाँ जो ऑप्शंस दे रखे हैं उनमें सही जवाब सेवन समर्स है, लेकिन आपसे ये, अ, आपके ऑप्शंस में ये भी आ सकता है seven ages of man four volumes में है। अ, फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, अ, which of the following poems is not by Nissim Ezekiel? तो इनमें से कौन सी पोइम निसिम एजेकियल की नहीं है? आसानी से समझ में आ जाएगा, द स्ट्राइडर्स नहीं है, क्योंकि द स्ट्राइडर्स ऊपर आ चुका है क्वेश्चन नंबर फोर में। तो द स्ट्राइडर्स किसकी है? ए के रामानुजन की है, पहले ही आप जान चुके हैं। तो यहाँ जो सही जवाब है डी होगा। फिर, अ, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, Which is Nissim Ezekiel's fresh book of poems तो निसिम एजेकियल की नई बुक ऑफ़ पोइम्स कौन सी है? वो आइलैंड है। फिर which of the following plays is not by Nissim Ezekiel इनमें से कौन सा नाटक निसिम एजेकियल का नहीं है? तो इसका सही जवाब है द डोल ड्रमर्स लेकिन आपके लिए ये जानना भी ज़रूरी है कि ये आसिफ कासिम भाई का लिखा हुआ है तो ये आप अपनी नोटबुक में लिख लीजिएगा और वो भी लिख लीजिएगा ऊपर जो मैंने बताया था seven ages of man four volumes में। फिर क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए I regard myself as an Indian poet writing in English मैं अपने आप को मानता हूँ कि एक भारतीय कवि हूँ जो कि इंग्लिश में लिख रहा हूँ, यानी मेरी भाषा अंग्रेज़ी है लेकिन कवि मैं भारतीय हूँ। तो ये निसिम एजेकिल का है जवाब है और ये सवाल पूछा था उन, उनसे जॉन बी वेस्टर्न ने और उसका जवाब निसिम एजेकिल ने यही दिया था कि मैं अंग्रेज़ी में भले ही लिख रहा हूँ लेकिन कवि अंग्रेज़ नहीं हूँ, मैं भारतीय हूँ। फिर है टेंथ क्वेश्चन देखिए who edited the literary magazine Quest from August 1955 to July 1957 तो क्वेस्ट पत्रिका का संपादन किसने किया था? अगस्त 1955 से लेकर जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन तक ये निसिम एजेकिल ने किया था। फिर Jayant Mahapatra is obsessed with the past and the present of तो जयंत महापात्र की रचनाओं में जो ज़्यादा उल्लेख मिलता है वो अतीत का और वर्तमान का, किस स्टेट का? उड़ीसा का। उड़ीसा के ही रहने वाले हैं वो। तो उड़ीसा का ही उड़ीसा से ही वो ऑब्सेस्ड हैं, यानी ज़्यादा बंधे हुए हैं उड़ीसा से ही, प्रभावित हैं। थिंकिंग ट्वेल्थ क्वेश्चन देखिए। Thinking to escape his belief I go to meet the spectre of belief these lines have been written by ये पंक्तियाँ किसकी हैं? ये जयंत महापात्रा की ही पंक्तियाँ हैं और लाइफ साइंस उनकी रचना है, वहाँ से ली गई हैं। फिर है which work of Jayant Mahapatra won him Sahitya Akademi award in 1981 तो साहित्य एकेडमी अवार्ड उनको जिस रचना पर मिला उसका नाम है रिलेशनशिप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए which book of Jayant Mahapatra is an example is an expansion of private lyric voice into a chain of meditations यानी जयंत महापात्रा की कौन सी रचना है जो कि व्यक्तिगत विचारों का, व्यक्तिगत आवाज़ का, आवाज़ की एक श्रृंखला है, मतलब विचारों की, व्यक्तिगत विचारों की एक श्रृंखला है, तो वो है उनकी रचना रिलेशनशिप, जिस पर उनको साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला था। और ये बात भी आप याद रखिएगा कि वो पहले ऐसे कवि हैं, नोट कर लीजिएगा। वैसे मैंने उनके ऊपर जब वीडियो बनाया था तब भी आपसे कहा था कि ये विशेषता है जयंत महापात्रा की कि वो साहित्य अकेडमी अवार्ड पाने वाले पहले ऐसे कवि हैं जो इंग्लिश में कविताएँ लिखते हैं। इससे पहले इंग्लिश में कविताएँ लिखने वालों को साहित्य अकेडमी अवार्ड नहीं दिया जाता था। वो पहले कवि थे जो इंग्लिश में कविताएँ लिखते हैं और उनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था। तो ये ख़ास बात है उनके बारे में नोट करने लायक। फिर है fifteenth question late in the evening of life an embarrassment prevents the world from speaking these lines have been taken from तो ये लाइंस कहाँ से ली गई हैं? डॉन एट पुरी ये रचना है जयंत महापात्रा की और यहाँ डॉन की स्पेलिंग गलत है। डी ओ डब्ल्यू एन नहीं है D A W N D A W N dawn माने सुबह होती है मॉर्निंग तो ये जयंत महापात्रा की ही रचना है, वहाँ से ये लाइन ली गई है। फिर देखिए question number sixteen which of the following is not a collection of poems by Nissim Ezekiel तो इनमें से कौन सा निसिम एजेकियल की कविताओं का कलेक्शन नहीं है? तो जो चार ऑप्शंस दिए गए हैं, उनमें से द पैरट्स डेथ नहीं है। और पैरट्स डेथ किसका है? पुरुषोत्तम लाल जी का है। तो ये आप देख लीजिएगा, नोट करना चाहें कर लीजिएगा। फिर क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए। Which among the following is the poet of the city इनमें से किसको पोइट ऑफ़ द सिटी कहा जाता है? तो ये विक्रम सेठ को कहा जाता है। Which poem of Ezekiel is an autobiographical poem तो निसिम एजेकियल की कौन सी कविता ऑटोबायोग्राफिकल है? तो इसमें से बैकग्राउंड कैजुअलिटी ये ऑटोबायोग्राफिकल कविता है। Which poem of Nissim Ezekiel is a critique of the man woman relationship in modern society तो निसिम एजेकियल की कौन सी कविता है जो कि आधुनिक समाज में स्त्री पुरुष संबंधों की एक समालोचना प्रस्तुत करती है तो वो वुमन एंड चाइल्ड कविता है उनकी। फिर है who has written the following lines ये पंक्तियाँ किसकी लिखी हुई हैं? My mother only said thank God the scorpion picked me picked on me and spared my children यानी ये इसने स्कॉर्पियन ने, बिच्छू ने केवल मुझे चुना था और मेरे बच्चों को छोड़ दिया। भगवान का शुक्रिया इस बात के लिए। तो ये कौन कह किसकी लाइंस हैं? ये निसिम एजेकियल की लाइंस हैं। और जो कविता जिस पोइम से ली गई हैं ये लाइंस, उस पोइम का नाम है the night of the scorpion. मैंने अपलोड की है, शायद आपने पढ़ी भी हो। The golden gate is novel by Vikram Seth. तो गोल्डन गेट विक्रम सेठ का उपन्यास है। फिर नेक्स्ट देखिए the poem unclaimed begins with the line. तो अनक्लेम्ड जो कविता है वो आपने पढ़ी होगी, मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ है। तो उसकी शुरुआत होती है to make love with a stranger is the best, है ना, एक अजनबी से मोहब्बत करना सबसे अच्छा होता है। फिर है a suitable boy has been written by. तो ये एक नॉवल है अ सुइटेबल बॉय और बहुत फेमस है, विक्रम सेठ ने लिखा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए which among the following is both a novelist and poet इनमें से कौन एक उपन्यासकार भी है, कवि भी है तो विक्रम सेठ हैं। फिर Mappings and Beastly Tales are poetry collection of ये किसका पोइट्री कलेक्शन है? के की एन दारूवाला का है। फिर question number twenty six which of the following has not been composed by A K Ramanujan तो इनमें से ए के रामानुजन ने किसको नहीं लिखा है? तो द्रौपदी और जयद्रथ उन्होंने नहीं लिखा है। फिर है which poem of Ramanujan is associated with Hindu myth of Lord Vishnu तो इनमें से आ, कौन सी पोइम है ए के रामानुजन की जो कि हिंदू मिथ जो पौराणिक कथा है हिंदुओं की भगवान विष्णु की उससे संबंधित है। तो वो है still view of another grace. फिर in which year did Daruwalla win the Sahitya Akademi award तो उन्नीस सौ चौरासी में उनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला। Which poet has described his poetry as a totally impressionistic recording of subjective responses तो किस कवि ने अपनी कवि कविता को कहा है totally impressionistic record recording of subjective responses तो ये ए के रामानुजन ने कहा है। फिर question number thirty which poem of Keki N Daruwalla revolves round the experiences of hatred violence and death तो कौन सी कविता है के के एन दारूवाला की, जो कि नफरत, हिंसा और मौत के अनुभव से गुजरती है या उनका वर्णन करती है तो वो है डेथ ऑफ़ अ बर्ड फिर Pandit Kalinath is a character in तो पंडित कालीनाथ एक पात्र हैं अनटचेबल में है। फिर who is the protagonist of Untouchable तो अनटचेबल का मुख्य पात्र कौन है? बाखा है वही हीरो है। फिर है which among the following was honoured with Sahitya Akademi award तो इनमें से किसको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था? विक्रम सेठ को मिला था। फिर है who is described as a true child of the outcast colony तो किसको कहा गया है सच्चा बच्चा आउटकास्ट कॉलोनी का? इस क्वेश्चन का जवाब राखा होना चाहिए क्योंकि उसी को कहा गया है, जो भाई है बाखा का, है ना? लाखा तो बाप है और ये इसके भाई को कहा गया है तो मेरे हिसाब से ये लाखा की बजाय यहाँ राखा होना चाहिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए who is described as a peevish old black money lender in Untouchable तो ये कहा गया है हाकिम भगवान दास को। फिर है who receive W H Smith literary award तो ये मिला था विक्रम सेठ को। फिर इनमें से who among the following was awarded Padmashri इनमें से पद्मश्री किसको मिला था? विक्रम सेठ को मिला है।
थर्टी एट क्वेश्चन नंबर देखिए, to rest within the unknown arms and know that this is all there and that this is so, the above lines have been taken from. तो ये जो लाइंस हैं ये अनक्लेम्ड से ली गई हैं। पोइम आपने पढ़ी है, मैंने पोइम भी पढ़ाई है, इसका क्रिटिकल अप्रिसिएशन भी लिखवाया है। Uh, फिर है rhyme scheme of the poem Unclaimed by Vikram Seth. तो अनक्लेम्ड की rhyme scheme A A B B C C D D E E. तो देखिए ये पोइम आपको याद होगी, मेरे साथ आपने पढ़ी थी, है ना। Best test A A, sense reference B B, day may C C और heart part D D, no so, ये हो गया ई ई राइम स्कीम। इसी तरीके से आप बाकी पोइम्स की भी देख लीजिएगा, मैंने सारी पोइम्स पढ़ाई हैं और सभी की राइम स्कीम भी आपको बताई है। तो एक बार आप एक अपनी नोटबुक बना लीजिए, उसमें नोट कर लीजिएगा, पूछा जा सकता है इस तरीके का क्वेश्चन आएगा आपके लिए। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखिए, the poem Unclaimed by Vikram Seth is his, ये टेन लाइन्स हैं, ये हैज़ होना चाहिए, हिज थोड़ा गलत है इसलिए कंफ्यूजन भी हो गया हमको। तो टेन लाइन्स हैं, A A B B C C D D E, ten lines हो गई। फिर है question number forty one, I regard untouchability as the greatest blot on Hinduism. मुझे लगता है कि जो अस्पृश्यता है वो हिंदुइज्म पर सबसे बड़ा धब्बा है। The above sentence occurs in the novel, तो ये अनटचेबल नॉवल में ही है। फिर in which of the following novels of Mulk Raj Anand Munnu is the chief character. तो किस उपन्यास में मुन्नू मुख्य पात्र है? तो ये कुली में है मुन्नू जो कि मुख्य पात्र है। फिर नेक्स्ट देखिए, name the first novel of Mulk Raj Anand which carried a preface by E M Forster that won him world wide recognition. तो मुल्क राज आनंद का वो उपन्यास जिसके लिए प्रीफेस ई एम फोर्स्टर ने लिखा था और पूरे विश्व में उनको ख्याति मिली थी, वो अनटचेबल है। बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये आ सकता है, याद रखिएगा। ई एम फोर्स्टर ने प्रीफेस लिखा था अनटचेबल का। फिर अनटचेबल वॉज पब्लिश्ड इन, तो ये 1935 में प्रकाशित हुआ था। Sohini is the sister of, तो बाखा की बहन है अनटचेबल में। फिर है question number 46, in which character is Untouchable is described as noble and beautiful, patient and resilient. तो कौन सा कैरेक्टर है अनटचेबल का जिसको ये सारी उपाधियाँ दी गई हैं? नोबल है, ब्यूटीफुल है, पेशेंट है, रेसिलिएंट है।
इसका जवाब ये गलत लगा रखा है, यहाँ सोहिनी होना चाहिए, है ना? जो बहन है बाखा की, वो उसके लिए ये कहा गया है कि वो खूबसूरत है अच्छी है रेसिलिएंट जो समस्याओं का सामना कर सकती है और पेशेंट माने धैर्यवान। तो ये सारी खासियतें सोहनी में हैं। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Rejection of Indian roots Indian habits and customs is the central idea of which of Anand novel तो uh, ये इसका आंसर अनटचेबल ही होगा। यानी बहुत सारी आदतें हैं भारत की परंपराएँ हैं तो उनका रिजेक्शन है अनटचेबल में उनका तिरस्कार है। फिर है which novel of Anand is a tale of class struggle तो आनंद का कौन सा उपन्यास क्लास स्ट्रगल की कहानी है? तो हालाँकि सभी में दिखाया गया है कास्ट। देखिए, खासकर जो अनटचेबल है उसमें तो आप कास्ट स्ट्रगल देखते हैं ना जातिवाद ज़्यादा देखते हैं, क्योंकि जो अस्पृश्यता है अनटचेबिलिटी है, वो जाति के आधार पर है। तो अब यहाँ क्लास स्ट्रगल पूछा है तो उस हिसाब से यहाँ जो सही जवाब है वो कुली है। फिर है which is known as the total novel of human experience written by Mulk Raj Anand. तो इंसान के अनुभवों का टोटल नॉवल किसको कहा गया है? वो अक्रॉस द ब्लैक वाटर्स नहीं नहीं, कुली को कहा गया है। ये इसका जवाब कुली होगा। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देखिए the suffering of the untouchable outcast is cyclic generational and perpetual this is the idea which is at the centre of which of novel of Anand. यानी क्या पूछा है क्वेश्चन द सफरिंग माने पीड़ा ऑफ़ द अनटचेबल अस्पृश्य लोगों की, अस्पृश्य आउटकास्ट जो मतलब जाति से बाहर होते हैं, यानी इनको गाँव से भी बाहर रखा जाता था, अभी तो ऐसा नहीं है, उस ज़माने में ऐसा था। तो उनकी जो पीड़ा है इज़ साइक्लिक साइक्लिक माने हमें घूमती रहने वाली, हमेशा रहने वाली, जनरेशनल माने पीढ़ी दर पीढ़ी रहने वाली एंड परपेचुअल माने हमेशा रहने वाली। तो दिस इज़ द आइडिया ये एक ऐसा विचार है which is at the centre of जो कि केंद्र में है which novel of Anand Anand के किस उपन्यास के? तो ज़ाहिर सी बात है अनटचेबल के केंद्र में है ये। The name of Draupadi's husband Draupadi के पति का नाम क्या है? तो ये ढुलना मांझी। द्रौपदी कहानी मैंने अपलोड की है, ज़रूर पढ़ लीजिएगा। कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है उसमें से भी। Who has been described as the Prospero in the story Draupadi तो किसको कहा गया है?
सेना नायक को कहा गया है। फिर who has been described as omniscient in the story Draupadi? तो द्रौपदी कहानी में ओमनीशियंट किसको कहा गया है? तो इसका जवाब भी सेना नायक ही होगा, है ना? ये मैंने गलत लगा रखा है, सेना नायक को ही कहा गया है। फिर है question number fifty four, Sena Nayak is a character in, तो सेना नायक जो पात्र है वो द्रौपदी में ही है। फिर Draupadi was originally written in, Draupadi मूल रूप से किस भाषा में लिखी गई थी? बंगाली। तो बंगाली भाषा में लिखी गई थी and later translated into English, और बाद में अंग्रेजी में उसका अनुवाद हुआ। Vikram Seth was born on, तो विक्रम सेठ जून उन्नीस सौ बावन में पैदा हुए थे। Who sexually assaults Sohni, तो सोहनी को का मतलब शोषण कौन करता है? तो वो पंडित कालीनाथ है। Who is Bakha's friend best friend, तो बाखा का जो सबसे अच्छा दोस्त है वो छोटा है। फिर है in which novel does Mulk Raj Anand give an insider view of Indian society and its orthodox mind, तो किस उपन्यास में मुल्क राज आनंद एक अंदर का दृश्य उपस्थित करते हैं भारतीय समाज का और उसके ऑर्थोडॉक्स माने जो कट्टर माइंडसेट है, विचारधारा है, तो वो अनटचेबल में ही दिखाई देता है। फिर है Ramcharan is a character is, तो रामचरण एक पात्र है वो अनटचेबल में। Who planned a conspiracy to kill Kamla, Kamla को मारने का किसने षड्यंत्र रचा था? वो मिस्टर शर्मा ने रचा था। फिर who gives a parallel picture of Subbu, तो ये अनारकली है इसका जवाब। फिर from whom Subbu snatches the gun, तो सुब्बू ने बंदूक किससे छीनी थी? सिक्योरिटी गार्ड से छीनी थी। फिर क्वेश्चन देखिए sixty four, whom did Suresh shoot from with the gun आना चाहिए। तो सुरेश ने बंदूक से किसे शूट किया? तो इनमें से किसी को शूट नहीं किया, nobody. Who is the new head of Hijra group towards the end of the seven star seven steps around the fire, तो uh, अंत में uh, अनारकली है uh, इसकी हेड, यानी हिजड़ों की जो नई सरदार बनती है वो अनारकली बनती है। Which novel has been created a character novel by Edwin Muir, अच्छा कॉल्ड आएगा, तो किस उपन्यास को कैरेक्टर नॉवल कहा गया है एडविन म्योर के द्वारा? तो कुली को कहा गया है। फिर which novelist sees life sometimes as a comedy, sometimes as a tragedy and sometimes the two modes fuse drastically, तो आ, किस नॉवलिस्ट के बारे में ये कहा गया है कि कभी वो कॉमेडी लिखते हैं, कभी ट्रेजेडी लिखते हैं, कभी दोनों को फ्यूज़ कर देते हैं, मिक्स कर देते हैं। तो ये मुल्क राज आनंद के बारे में कहा गया है। द्रौपदी इज़, तो द्रौपदी की जो उम्र है वो सत्ताईस वर्ष है। फिर it's nothing but a bit of impertinent game playing with guns, who has said this, तो ये सेना नायक का कथन है। फिर द्रौपदी इज़ अ, द्रौपदी है अ ट्राइबल, एक आदिवासी महिला है, involve in a guerrilla warfare, जो कि जो छापामार युद्ध होता है उसमें इन्वॉल्व है, शामिल है, विद प्राइमेटिव वेपन्स, यानी जो आदिम हथियार होते हैं उनके माध्यम से। कहानी को पढ़ लीजिएगा आप लोग, क्योंकि कहानी में से बीच में से कहीं भी से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फिर in which poem of Mahapatra we find brutal treatment of sexuality, तो ये हंगर पोएम है, आपके सिलेबस में है, उसी में इस तरीके से दिखाया गया है। फिर in which poem of Mahapatra the word flesh has been used in the sense of sexual desire and not in its literal sense, तो इस अर्थ में फ्लैश का शब्द का जो प्रयोग किया गया है वो जयंत महापात्रा की पोएम हंगर में है, आपने पढ़ी है। फिर according to Ramanujan fear is, तो रामानुजन के अनुसार जो डर है वो अ काइंड ऑफ एंग्जाइटी, एक प्रकार की एंग्जाइटी है। uh, फिर how does Ramanujan explain issues related to anxiety, तो रामानुजन कैसे एक्सप्लेन करते हैं एंग्जाइटी से संबंधित बिंदुओं को, यानी चिंता से संबंधित बिंदुओं को, तो by the use of metaphors, तो मेटाफर्स का प्रयोग करके रूपक प्रयोग किए हैं उन्होंने। When did Daruwalla return the Sahitya Akademi award, तो बहुत सारे लोगों ने अपने अवार्ड लौटाए थे, आपको याद है अक्टूबर 2015 में, जिनमें जयंत जयंत महापात्रा भी थे, उन्होंने भी अपना लौटाया था। तो आपको याद ही है क्यों लौटाए गए थे, तो ये अक्टूबर 2015 में ऐसा हुआ था, यानी बीजेपी की जब सरकार बनी 2014 में, तो उसके बाद 2015 में ये कहा गया कि सब इंटॉलरेंस बढ़ गई है देश में, और ये कह के बहुत सारे लोगों ने अपने साहित्य अकेडमी अवार्ड लौटाए थे। फिर है Draupadi has been written by, Draupadi कहानी किसने लिखी है, तो आप परिचित ही हैं, महाश्वेता देवी ने लिखी है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who among the following wrote mostly in Bengali, इनमें से कौन लेखक हैं जिन्होंने ज़्यादातर बंगाली भाषा में लिखा है, तो महाश्वेता देवी ने लिखा है।
What was the colour of shawl which Uma wore for Subbu's wedding? तो सुब्बू की शादी में जो उमा ने शॉल पहना वो ब्राइट रेड कलर का था। On which occasion did Suresh buy this shawl for Uma? तो ये वेडिंग एनिवर्सरी पे सुरेश ने उमा के लिए शॉल ख़रीदा था। Who loved Kamla? कमला से कौन प्यार करता था? सुब्बू करता था। When did Daruwala receive Commonwealth poetry prize? Daruwala को कॉमनवेल्थ पोइट्री प्राइज मिला उन्नीस सौ सतासी में। फिर क्वेश्चन नंबर 82 देखिए, which poet has described Daruwala's poetry as totally impressionistic recording of subdued responses. और ये प्रिंटिंग की ज़बरदस्त गलती है यहाँ पर, रिकॉर्डिंग ऑफ सब्जेक्टिव रेस्पॉन्सेज होना चाहिए। मेरी भी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या होना चाहिए, एकदम से इतनी ज़्यादा गलत स्पेलिंग है, तो सब्जेक्टिव आएगा यहाँ, है ना, आप सही कर लीजिएगा। तो ये के के एन दारूवाला की जो पोइट्री है वो आ, मतलब एक टोटली माने पूरी तरीके से इम्प्रेशनिस्टिक मतलब प्रभावकारी रिकॉर्डिंग है ऑफ सब्जेक्टिव रेस्पॉन्सेज। सब्जेक्टिव माने आत्मपरिक, अपने आप से संबंधित जो रेस्पॉन्सेज हैं, प्रतिक्रियाएँ हैं, उनकी रिकॉर्डिंग है। तो ये उनकी पोइट्री के बारे में किसने कहा है? अब जितने नाम दिए हुए हैं ये आपको कंफ्यूज करने के लिए दिए हुए हैं, ये उन्होंने खुद कहा है अपनी पोइट्री के बारे में। तो इसका जो जवाब है वो के के एन दारूवाला खुद हैं, उन्होंने खुद ही अपनी पोइट्री के बारे में ऐसा बोला है। फिर है which of the following poems of Jayant Mahapatra is his love poem. तो इनमें से जो पोइम है धौली, ये लव पोइम कही जा सकती है। फिर है however you tear at the soft throat of life and probe the salt blood with your inside tongue, from which poem of Daruwala these lines are taken. तो आपको याद ही होगा, आपने पढ़ी है मेरे साथ ये poem the unrest of desire से लिया गया है। अब आप देख रहे हैं ना, आपके लिए पोइम पढ़ना भी कितना ज़रूरी है, सारा टेक्स्ट पढ़ना कितना ज़रूरी है। कहीं से भी कोई लाइन उठा के दे देते हैं और पूछ लेते हैं कि भाई ये कहाँ से ली गई है। तो अगर आपने टेक्स्ट पढ़ा होगा तो ही आप इन सवालों के जवाब दे पाएंगे। इसीलिए मैं आपको बार बार कहती हूँ कि टेक्स्ट ज़रूर पढ़ लीजिए। मैंने सारे टेक्स्ट आपके लिए अपलोड किए हुए हैं, वीडियो, सारी पोइम्स के वीडियोस अपलोडेड हैं और जो द्रौपदी कहानी है उसका भी अपलोडेड है, तो ये ज़रूर पढ़ लीजिए, कहीं से कोई लाइन आपसे पूछी जा सकती है। फिर है next question, which of the following are metaphysical expressions used by Keki N Daruwala in the unrest of desire. तो ये सारे ही एक्सप्रेशंस उन्होंने यूज़ किए हैं, तो इसका जवाब होगा ऑल ऑफ द एबव। फिर है what did Anarkali give to Uma.
अनारकली ने उमा को क्या दिया था? तो ये जो चार ऑप्शंस हैं लॉकेट, ब्रेसलेट, नेकलेस और वेडिंग फोटोग्राफ, तो इनमें से जो सही जवाब है वो लॉकेट है। और ये लॉकेट अनारकली को चंपा ने दिया था। ये चीज़ आप नोट कर लीजिएगा। Seven steps around the fire मैं बहुत चाहती थी कि अपलोड करूँ, लेकिन नहीं कर पाई। जब भी वक्त मिलेगा अपलोड करूँगी। तो ये जो ताबीज़ के बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो नोट कर लीजिए आप कि अनारकली को ये लॉकेट चंपा ने दिया था और इस लॉकेट को उमा को देकर अनारकली क्या कहती है कि अगर आप इस लॉकेट को पहनोगी तो आपको बच्चा होगा, मतलब इसके कोई बच्चा नहीं है उमा के, तो इस लॉकेट में, इस ताबीज़ में ये शक्ति है कि इसको पहनने वाली जो महिला है उसके बच्चा पैदा हो जाएगा। तो ये कहकर देती है अनारकली, और खुद अनारकली को ये चंपा ने दिया था। तो ये विशेष जिक्र है वहाँ उस नाटक में, इसलिए इम्पोर्टेंट है आपके लिए ये सवाल। फिर when was Dattani seven steps around the fire play aired on BBC radio? तो बीबीसी रेडियो पर ये नौ जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को प्रसारित हुआ था। फिर at which theatre seven steps around the fire play was first perform? तो पहले म्यूजियम थिएटर चेन्नई में इसको परफॉर्म किया गया था। फिर नेक्स्ट देखिए, who has directed the first performance of seven steps around the fire? तो पहली परफॉर्मेंस का डायरेक्शन, निर्देशन किसने किया था? तो एक जगह एम टी सी प्रोडक्शंस दिया हुआ था, लेकिन आ, दो तीन जगह महेश दत्तानी ही दिया हुआ है। तो फिर मेरे हिसाब से आ, हम लोग मेजोरिटी के साथ ही जाते हैं। जब चार जगह दिया हुआ हो महेश दत्तानी तो हम महेश दत्तानी के साथ ही जाएंगे। इसलिए मैंने पहले तो एम टी सी प्रोडक्शंस लगा दिया था, लेकिन आ, मैंने कई और जगह देखा तो महेश दत्तानी ही दिया हुआ था, तो इसलिए फिर मैंने ये काट के महेश दत्तानी लगाया है। What is the date of birth of Dattani? Dattani की डेट ऑफ बर्थ सात अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन है। फिर what issues does Mahesh Dattani raise in his plays? तो महेश दत्तानी अपने नाटकों में ये सारे इश्यूज रेज करते हैं, यानी सभी ये जो समस्याएं हैं उन पर बात करते हैं, sexual identity, religious faith, family ties and gender discrimination, तो इन सभी पर बात करते हैं वो। फिर dance like a man explores, तो डांस लाइक अ मैन में जो समस्याएं दिखाई गई हैं, struggle and problems of a male dancer, एक पुरुष नर्तक की जो समस्याएं हैं और उसका संघर्ष दिखाया गया है। How many stanzas does Hunger have? तो ये जयंत महापात्रा की पोइम हंगर में कितने स्टेंजाज हैं? तो उसमें फाइव स्टेंजाज हैं। नहीं सॉरी, देखिए तो चार ही स्टेंजा हैं हंगर पोइम में।
एक तो ये स्टेंजा हुआ और ये दूसरा यहाँ शुरू होता है और यहाँ सीज पर जाकर ख़त्म होता है है ना? और तीसरा ये यहाँ से शुरू हुआ और माइंड पर जाकर ख़त्म हुआ और चौथा स्टेंजा यहाँ इनसाइड पर जाकर ख़त्म हुआ। तो देखिए इनमें पाँच पाँच लाइंस थी, पहले में, दूसरे में भी पाँच, तीसरे में भी पाँच और चौथे स्टेंजा में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः लाइन है है ना? तो इस तरीके का स्ट्रक्चर है ये। तो चार ही स्टेंजा हैं, पाँच नहीं हैं, ठीक है? तो आप देख रहे हैं ना कितनी माइन्यूट क्वेश्चंस आ रहे हैं। मतलब अगर आपने पोइम नहीं पढ़ी है तो आप जवाब दे ही नहीं सकते। फाइव स्टेंजा आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि कितने कितने लाइन के स्टेंजा हैं। तो जैसा अभी आपने देखा कि पहले तीन स्टेंजाज में फाइव लाइंस थी और जो चौथा स्टेंजा था उसमें सिक्स लाइंस थी। तो इस तरीके का क्वेश्चन भी आ सकता है। आपको बहुत बारीकी से हर पोइम को पढ़ना है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which poem of Mahapatra ends with a sense of defeat in spite of the satisfaction of physical hunger of the narrator and the fisherman तो हालाँकि जो फ़िज़िकल हंगर है, जो शारीरिक भूख है, वो नरेटर की ख़त्म हो जाती है मतलब सेटिस्फाई हो जाती है और जो फिशरमैन है, उसकी भी भूख सेटिस्फाई हो जाती है क्योंकि उसको पैसे मिल जाते हैं, उन पैसों से वो खाना खा लेता है। नरेटर की अपनी भूख थी, वो भी उसकी भूख शांत हो जाती है। तो लेकिन फिर भी अ सेंस ऑफ़ डिफीट एक मतलब हार की एक भावना है नरेटर के अंदर भी और फिशरमैन के अंदर भी, है ना? दोनों को ही एक हार का एहसास तो इसलिए होता है क्योंकि दोनों ने ही गलत किया। तो ये जो सब कुछ है डिस्क्रिप्शन ये किस पोइम में है? हंगर में है। फिर in which poem of Mahapatra we find contrasting images of the narrator's agony his dilemma his sense of guilt and the fisherman's तो कौन सी कविता है महापात्रा की जिसमें हमें कंट्रास्टिंग इमेजेस मिलती हैं, विरोधाभासी तस्वीरें मिलती हैं, जिसमें नरेटर की एगनी है, यानी बेचैनी है, जो नरेटर है वो ख़ुद बेचैन है। His dilemma उसका मतलब डायलेमा है कि करूँ या ना करूँ। तो हालाँकि उसने जो भी किया, गलत किया, वो चाहता तो पैसे दे सकता था बिना उस बच्ची को उसका शोषण किए बिना वो चाहता उसको पैसे दे देता। लेकिन अब जो भी है, फिशरमैन तो किसी और को परोसता, उसे तो अपनी बेटी से ये काम करवाना ही था। तो ये सेंस ऑफ़ गिल्ट है एक अपराध बोध है एंड द फिशरमैन्स और फिशरमैन के अंदर भी अपराध बोध है। लेकिन मुझे लगता नहीं कि कहीं हमको दिखा अपराध बोध, अगर होता तो वो ऐसा नहीं करता, चाहे भूखों मर जाता। खैर जो भी है, लेकिन ये सारी जो विषय वस्तु है जो थीम है वो सब हंगर पोइम की थीम है। Where was Dattani born Dattani कहाँ पैदा हुए थे? बेंगलोर में पैदा हुए थे। Who has solve the murder mystery of Kamla Kamla की मौत का रहस्य किसने सुलझाया? वो उमा ने सुलझाया। फिर who plays not only deal with socio political problems whose plays अच्छा किसके नाटक ना केवल सामाजिक, राजनीतिक समस्याओं से जूझते हैं but they also explore the emotional and psychological states of mind बल्कि वो एक व्यक्ति के दिमाग की भावनात्मक और मनोवैज्ञानिक स्थिति को भी दर्शाते हैं। तो ये महेश दत्तानी के नाटक हैं। फिर है which blessings do the hijras give people तो हिजरा लोग लोगों को क्या आशीर्वाद देते हैं? May you be the mother of a hundred sons यानी तुम शतपुत्रवती भव ऐसा आशीर्वाद दिया जाता है। आपने देखा भी होगा, महाभारत में भी ऐसा ही आशीर्वाद दिया जाता था। तो ये डी डी सही जवाब है। और इस question paper का आखिरी सवाल देखिए for which play was Mahesh Dattani awarded Sahitya Akademi award किस नाटक के लिए महेश दत्तानी को साहित्य अकेडमी पुरस्कार मिला था? तो वो final solution and other plays इसके लिए मिला था। ये था question paper आपका 2018 का। इसी से मिलता जुलता question paper आपके लिए आएगा। तो आपको करना क्या है? बारीकी से आपको हर पोइम को और जो भी आपके सिलेबस में है, ड्रामा है शॉर्ट स्टोरी है, द्रौपदी है तो उनको ध्यान से पढ़ना है। मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है आपके लिए BA third year English literature नाम से तो वो प्लेलिस्ट आप एक बार पूरी ज़रूर देख लें। तब तक के लिए धन्यवाद।